दोस्तों फाइनली I P L दो हज़ार बीस के पॉइंट टेबल का पिक्चर पूरी तरीके से क्लियर हो चुका है और अब I P L दो हज़ार बीस के प्लेऑफ का पूरा शेड्यूल घोषित कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको I P L दो हज़ार बीस के प्लेऑफ का पूरा शेड्यूल बताएंगे, जहां पर इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्लेऑफ में कौन कौन सी टीमें आपस में भिड़ने वाली है, इसके साथ ही प्लेऑफ के मैच कितने तारीख से खेले जाएंगे, कितने बजे से मैच स्टार्ट किया जाएगा और साथ ही साथ इस मैच के लाइव स्ट्रीमिंग से रिलेटेड पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे। और हम आपको ये भी बताएंगे कि कौन सी चार टीमें I P L दो हज़ार बीस के प्लेऑफ में पूरी तरीके से क्वालिफाई कर चुकी है। तो फ्रेंड्स ऑल ओवर ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। और अगर आप भी चाहते हैं कि इस I P L में आपकी फेवरेट टीम जबरदस्त प्रदर्शन करे तो वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें। और वीडियो के ठीक नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले, जिससे आने वाले समय में आपको I P L से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोज यूट्यूब पर सबसे पहले देखने को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप I P L दो हज़ार बीस के मैचों का सौ परसेंट एक्यूरेसी के साथ प्रेडिक्शन जानना चाहते हैं तो टोनी भाई के साथ कांटेक्ट जरूर करें, उनका सभी डिटेल्स आपको नीचे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं I P L दो हज़ार बीस के प्लेऑफ के पूरे शेड्यूल के बारे में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले नजर डाल लेते हैं उन चार टीमों के बारे में जो कि प्लेऑफ के दौर में पूरी तरीके से क्वालिफाई कर चुकी है। तो इस लिस्ट में जो हमारी पहली नंबर की टीम है उसका नाम है दिल्ली कैपिटल्स की टीम, जहां पर दिल्ली की टीम नौ में से सात मैच जीत करके चौदह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में पहले स्थान पर है। और यहां पर से दिल्ली को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए सिर्फ एक जीत की जरूरत है और मेरे अकॉर्डिंग यहां पर एक सौ दस परसेंट दिल्ली की टीम I P L के प्लेऑफ में आसानी से क्वालिफाई कर जाएगी। उसके बाद दूसरी टीम के बारे में बात करें तो यह है रोहित शर्मा की कप्तानी वाली मुंबई इंडियंस की टीम और मुंबई की टीम भी नौ में से छह मैच जीत करके बारह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पर है। और यहां पर से मुंबई को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए बाकी बचे पांच में से सिर्फ दो मैच जीतने पड़ेंगे और मेरे अकॉर्डिंग यहां पर पचानवे परसेंट चांस है कि मुंबई की टीम आसानी से I P L के प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। उसके बाद तीसरी टीम के बारे में बात करें तो यह है विराट कोहली की कप्तानी वाली रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम, जहां पर आर सी बी की टीम भी नौ में से छह मैच जीत करके बारह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पर है। और यहां पर से आर सी बी को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए बाकी बचे पांच में से सिर्फ दो मैच जीतने पड़ेंगे और मेरे अकॉर्डिंग आर सी बी की टीम के भी लगभग नब्बे परसेंट चांस है कि ये टीम आपको प्लेऑफ में क्वालिफाई करती हुई नजर आने वाली है। उसके बाद चौथे स्थान पर यहाँ पर थोड़ा सा पेच फंस सकता है, जहां पर के के आर और उसके साथ ही आर आर और के एक्स I P की टीम, इन तीन टीमों में से कोई एक टीम जो है वो प्लेऑफ में क्वालिफाई करेगी। लेकिन फिलहाल जो सिनेरियो बन रहा है उसके अकॉर्डिंग के के आर की टीम के चांसेस बहुत ही ज्यादा नजर आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स यही थी वो चार टीमें जो कि आपको I P L दो हज़ार बीस के प्लेऑफ में क्वालिफाई करते हुए नजर आने वाली है, यानी कि दिल्ली, मुंबई, आर सी बी और के के आर की टीम I P L दो हज़ार बीस के प्लेऑफ में क्वालिफाई कर सकती है। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं प्लेऑफ के पूरे शेड्यूल के बारे में। तो प्लेऑफ का पहला मुकाबला पांच नवंबर को खेला जाएगा, यानी कि क्वालिफायर वन जो है वो पांच नवंबर को खेला जाएगा और यह match league stage one versus league stage two के बीच खेला जाएगा, यानी कि पॉइंट टेबल में स्थित पहले स्थान की टीम का पॉइंट टेबल में स्थित दूसरे स्थान की टीम के साथ मैच खेला जाएगा, यानी कि जो टीम पॉइंट टेबल में पहले स्थान पर होगा उसका मैच उस टीम के साथ खेला जाएगा जो कि पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पर मौजूद होगी। तो फ्रेंड्स यह मैच भारतीय समय अनुसार शाम साढ़े सात बजे से स्टार्ट होने वाला है। उसके बाद बात कर लेते हैं एलिमिनेटर के बारे में। तो यह मैच छह नवंबर को खेला जाएगा और यह खेला जाएगा league stage three versus league stage four के बीच, यानी कि पॉइंट टेबल में जो टीम तीसरे स्थान पर मौजूद होगी उसका मैच उस टीम के साथ खेला जाएगा जो कि पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पर मौजूद होगी। तो फ्रेंड्स ये था क्वालिफायर और एलिमिनेटर का शेड्यूल। अब बात कर लेते हैं क्वालिफायर टू के शेड्यूल के बारे में। तो यह मैच खेला जाएगा winner of eliminator versus loser of qualifier के बीच, यानी कि जो टीम पांच नवंबर को मैच हार जाएगी उसका मैच उस टीम के साथ खेला जाएगा जो कि छह नवंबर को मैच जीतने वाली है। तो फ्रेंड्स यही था I P L दो हज़ार बीस के एलिमिनेटर और क्वालिफायर का पूरा शेड्यूल। अब बात कर लेते हैं फाइनल मैच के शेड्यूल के बारे में। तो फाइनल मैच दस नवंबर को खेला जाएगा और इन सभी बातों का प्रूफ आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, जहां पर स्पोर्ट्स कीड़ा ने साफ तौर पर I P L दो हज़ार बीस के प्लेऑफ का शेड्यूल जो है वो रिलीज कर दिया है। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं पॉइंट टेबल की, यानी कि प्लेऑफ के प्रेडिक्शन के बारे में, यानी कि कौन कौन सी टीमें प्लेऑफ में आपस में भिड़ सकती है। तो पहला मैच जो पांच नवंबर को खेला जाएगा वहां पर दिल्ली और मुंबई की टीम आपको आपस में खेलती हुई नजर आ सकती है। उसके बाद बात कर लेते हैं एलिमिनेटर के बारे में। तो एलिमिनेटर में आपको आर सी बी और के के आर की टीम आपस में मैच खेलती हुई नजर आने वाली है। तो आपको क्या लगता है कौन सी चार टीमें प्लेऑफ में क्वालिफाई करने वाली है? आप अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर दें। और अगर आपको यह इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पसंद आया है तो वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और वीडियो के ठीक नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले समय में आपको I P L से रिलेटेड इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोज यूट्यूब पर सबसे पहले देखने को मिलती रहे। और साथ ही साथ Cricket प्रेडिक्शंस के लिए टॉनी भाई के साथ कॉन्टैक्ट जरूर करें। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।